Chapter 7 congruent triangles exercise 7.1 start करेंगे क्वेश्चन नंबर 6। इन फिगर, ये हमें एक फिगर गिवन है, AC is equal to AE। AC जो है वो किसके इक्वल है? AE के, ठीक है। AB is equal to AD, AB ये वाला किसके इक्वल है? AB AD के। And triangle angle BAD is equal to angle EAC। Show करना है हमें BC is equal to DE, BC is equal to DE, ये हमें शो करना है। तो पहले हम लिख लेते हैं given AC is equal to AE, AB is equal to AD, triangle sorry angle BAD is equal to angle EAC। ये तीन चीजें हमें गिवन है, शो करना है, यानी to prove BC is equal to DE। अब BC और DE को इक्वल शो करना है, तो अब आप देखिए BC किस एंगल का पार्ट बन रहा है। BC है ट्रायंगल ABC का पार्ट, ठीक है। BC किस एंगल का पार्ट है? ट्रायंगल ABC का, और DE किसका है? ADE का। तो हमें इन दो triangles में कॉन्ग्रुएंसी प्रूफ करनी पड़ेगी, ठीक है। तो हमें लेना है कौन कौन से दो triangles जिनके BC और DE parts हैं। तो इन ट्रायंगल ABC में BC आ रहा है ना, ठीक है। ABC triangle में BC side है, इसको इक्वल प्रूफ करना है। और दूसरा ट्रायंगल कौन सा लेना है जिसका DE part है, तो DE कौन से ट्रायंगल का पार्ट है? ADE। तो इन दो triangles में हमें कॉन्ग्रुएंसी प्रूफ करनी है। फिर अगर इन दोनों triangles में कॉन्ग्रुएंसी प्रूफ कर देंगे तो BC और DE इन दोनों triangles के कॉरेस्पॉन्डिंग पार्ट हैं, तो ये भी इक्वल हो जाएंगे बाय cpct से, ठीक है। तो हमने ये दोनों triangles लिए। अब इन दोनों triangles में हमारे पास क्या क्या चीजें गिवन है? AB is equal to AD, ठीक है, गिवन है। AB is equal to AD, reason लिखेंगे आप, given. Second, AC is equal to AE, AC is equal to AE। ABC triangle की साइड AC जो है वो इक्वल है ट्रायंगल ADE की AE side के, ये भी गिवन है, ठीक है। अब आप थर्ड पार्ट देख लीजिए, BAD angle किसके इक्वल है? EAC angle के। इसको मैंने लिख दिया एंगल 1 और इसको लिख दिया एंगल 2। लेकिन देखिए ये कंप्लीट पार्ट नहीं है, ये ट्रायंगल BAC का कंप्लीट एंगल नहीं बन रहा। तो हम क्या करेंगे, और इसी तरह से जो ये एंगल है EAC, ये जो हमने ट्रायंगल लिया है ADE, ADE का कंप्लीट पार्ट नहीं है, ठीक है। ये वाली चीज जो है हम दोनों एंगल्स में ऐड कर देंगे।
तो थर्ड चीज हमें angle 1 is equal to angle 2, ठीक है। इन दोनों triangles को मैंने नाम दे दिया, BAD को 1 और EAC को 2। Angle 1 is equal to angle 2, ये भी गिवन है। <coughs> अब हमने क्या किया, ऐड, इस एंगल को मैंने नेम दे दिया 3, add angle 3 on both side, angle 1 plus angle 3 LHS में भी जोड़ दिया, angle 2 plus angle 3 RHS में भी जोड़ दिया। अब जब आप एंगल 1 में एंगल 3 ऐड करेंगे तो ये बन जाएगा एंगल BAC, ठीक है। और जब आप एंगल 2 में एंगल 3 ऐड करेंगे तो ये बन जाएगा एंगल EAD या DAE, ठीक है। अब हमें तीन चीजें मिल गई हैं, तीन रीजंस मिल गए हैं, क्या क्या, AB is equal to AD, ठीक है। Second AC is equal to AE, AC जो है AE के इक्वल है, और थर्ड एंगल BAC और एंगल DAE ये भी इक्वल है, ठीक है। अब आप कौन सी कॉन्ग्रुएंसी लगाएंगे, पहले है एंगल, सॉरी पहले है ये वाली साइड, फिर है ये एंगल्स, फिर दोबारा है ये और ये साइड। तो दोनों triangles जो हैं इसलिए ट्राइंगल ABC congruent है ट्राइंगल ADE के by SAS rule, SAS rule, ठीक है। अब दो triangles congruent हो गए। अब BC और DE क्या है, इन दोनों congruent triangle के कोरस्पॉन्डिंग पार्ट हैं। So BC is equal to DE Q by CPCT। CPCT से ये दोनों जो पार्ट्स हैं BC और DE ये भी क्या हो गए, इक्वल हो गए। Question 7, AB is the line segment, AB एक लाइन सेगमेंट है and P is the mid point of it, P is the mid point, P इसका मिड पॉइंट है। D and E are points on the same side of AB such that angle BAD is equal to angle ABE, यानी एंगल A और एंगल B equal है, and EPA is equal to angle DPB, ये दोनों एंगल्स इक्वल हैं, ठीक है। Show that triangle DAP congruent to triangle EBP और AD equal to PE। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने लिखा गिवन, क्या क्या चीजें गिवन है। P is the mid point of AB, तो क्या मतलब हुआ, AP is equal to PB, AP is equal to BP, ठीक है। ये दोनों इक्वल हो जाएंगे क्योंकि AB का मिड पॉइंट है। आगे angle BAD is equal to angle ABE, ये गिवन है। Third, angle EPA is equal to angle DPB। EPA इसको मैंने लिख दिया एंगल 1 और DPB को लिख दिया एंगल 2, ठीक है। It means angle 1 is equal to angle 2, ठीक है। टू प्रूफ क्या करना है, first angle in triangle ADAP is congruent to triangle EBP और इसका सेकंड पार्ट है AD is equal to BE, AD is equal to BE, ठीक है। ये दो चीजें हमें प्रूव करनी है, तो स्टार्ट करते हैं प्रूफ। अब ये वाला एंगल देखिए सबसे पहले, ठीक है, angle 1 is equal to angle 2। अब हमने क्या करा, ये वाला जो एंगल है इसको ले लिया एंगल 3, बोथ साइड इस एंगल को ऐड कर दिया। Angle 1 is equal to 2 given है, ठीक है। Add angle 3 on both side, क्यों करा ये मैं भी आपको समझाऊंगी। तो angle 1 plus angle 3 is equal to angle 2 plus angle 3। अब जब आपने एंगल 1 में एंगल 3 प्लस किया तो ये बन गया एंगल APD, और ये किसके इक्वल हो गया, angle 2 plus angle 3। Angle 2 plus angle 3 क्या बना रहे हैं, एंगल BPE, ठीक है। ये और ये इक्वल था ना, तो सिर्फ इतना इतना एंगल इक्वल था, ये और ये। हमने जब 3 ऐड कर दिया तो अब पूरा एंगल APD किसके इक्वल हो गया, एंगल BPE के, ठीक है। अब आगे ये कौन से दो triangles में हमें कॉन्ग्रुएंसी प्रूव करनी है, in triangle DAP and triangle EBP। तो हमने ये दो triangles लिए जिसमें हमें कॉन्ग्रुएंसी प्रूव करनी है। In triangle DAP and triangle EBP। इसमें देखिए कौन कौन सी चीजें। अब देखिए DAP triangle जो है उसका एक एंगल, पूरा एंगल है कौन सा, जो अभी हमने ये निकाला है, APD, angle APD is equal to angle BPE, ठीक है। Angle APD is equal to angle BPE, ठीक है। इसलिए हमने ये 3 ऐड किया था बोथ साइड, तो हमें ये एंगल मिल गया और इसके लिए आप लिख देंगे प्रूव्ड।
क्योंकि हमने ऊपर प्रूव कर लिया। आगे देखिए और क्या चीज़ गिवन है हमें, एक तो ये वाला एंगल हो गया, फिर ये वाला और ये वाला एंगल भी इक्वल गिवन था। देखिए angle BAD is equal to angle ABE, ठीक है। आगे लिखिए एंगल यहाँ से ले लीजिए चाहे PAD, यानी कि एंगल A और एंगल B equal है, सीधा ये लिख दीजिए angle A is equal to angle B, BAD equal to angle ABE, इसका मतलब एंगल A और एंगल B equal है। तीसरी चीज P जो है मिड पॉइंट था, तो AP is equal to PB, इस वाले ट्रायंगल का पार्ट AP जो है वो इक्वल है इस वाले ट्रायंगल के पार्ट PB के, ठीक है। ये भी गिवन है और ये भी गिवन है, ठीक है। यानी कि ये वाला एंगल इस वाले एंगल के इक्वल है, फिर ये वाली साइड इस वाली साइड के इक्वल है, ठीक है, फिर ये वाला एंगल इस वाले एंगल के इक्वल है। तो कौन सा रूल लगा, एंगल साइड एंगल। तो ट्रायंगल DAP congruent है ट्रायंगल EBP के बाय ASA rule, ठीक है, एंगल साइड फिर एंगल, ठीक है। और दूसरी चीज AD equal to BE, AD और BE जो है इसी congruent triangle के कॉरेस्पॉन्डिंग पार्ट्स हैं, तो इसके लिए आप डायरेक्ट लिख दीजिए and so AD is equal to BE by CPCT। Question number 8, in right triangle ABC, ABC एक राइट ट्रायंगल है, राइट एंगल एट C, C पर राइट एंगल है, ठीक है। ABC triangle में एंगल C जो है 90 डिग्री है, राइट एंगल है। M is the mid point of hypotenuse AB, M AB hypotenuse है जिसमें मिड पॉइंट है, तो अगर मिड पॉइंट है तो ये और ये वाला पार्ट क्या हो गया, इक्वल हो गया, AM और BM equal हो गया, ठीक है। आगे बोला है C is join to M, C को M से ज्वाइन कर दिया और प्रोड्यूस किया and produce to point D, D point तक प्रोड्यूस किया है सच that DM और CM equal है, ठीक है। Point D is join to point B, फिर D point को B point से ज्वाइन कर दिया है। शो that, अब कई चीज़ें हमें इसमें प्रूव करनी है, 4 पार्ट्स में प्रूव करने के लिए। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे गिवन लिख लिया। गिवन क्या है, हमें तीन चीज़ें गिवन है। एक तो ये C angle 90 degree का है, M mid point है AB का, इसका मतलब हो गया AM is equal to BM, और DM और CM equal है, DM is equal to CM, ठीक है। ये तीन चीज़ें हमें गिवन है। टू प्रूफ, जो चीज़ें हमें प्रूफ करनी है 4 पार्ट्स हैं। सबसे पहले ट्रायंगल AMC congruent है ट्रायंगल BMD के, ठीक है। AMC और BMD ये दोनों triangles जो है congruent है। सेकंड हमें प्रूफ करना है एंगल DBC जो है वो 90 डिग्री है। थर्ड पार्ट हमें दिखाना है ट्राइंगल DBC congruent है ट्राइंगल ACB के, ठीक है, ये वाला ट्राइंगल और ये वाला ट्राइंगल congruent दिखाना है। और लास्ट फोर्थ पार्ट में हमें शो करना है CM is equal to half of AB। CM जो है AB का हाफ है। ये फोर पार्ट्स देखने हैं। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले फर्स्ट पार्ट में, ठीक है। तो हमने ले लिया इन ट्राइंगल, जिन दो triangles में हमें कॉन्ग्रुएंसी शो करनी है, AMC and triangle BMD। इन दो triangles में अब हम कोई थ्री थिंग्स को इक्वल करेंगे, ठीक है। अब देखते हैं सबसे पहले, देखिए AM equal to BM, AM side of triangle AMC is equal to BM side of triangle BMD। Reason लिखेंगे आप गिवन। सेकंड, ये दोनों इक्वल हैं, है ना, इस वाले ट्राइंगल के ही पार्ट है ना, ये आमने सामने के triangles लिए हैं इसमें MC is equal to DM, MC is equal to MD, चाहिए लिख दीजिए गिवन। अब देखिए ये दोनों लाइन आपस में इंटरसेक्ट कर रही हैं, तो ये और ये क्या है, वर्टिकली अपोजिट एंगल। इसको मैंने 1 और 2 डाल दिया, ठीक है। ये दोनों एंगल्स क्या हैं, vertically opposite. Angle 1 is equal to angle 2, इसको आप लिखोगे वर्टिकली अपोजिट एंगल्स, शॉर्ट में ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। देखिए साइड, फिर बीच में एंगल, फिर साइड, तो ये दोनों triangles congruent हो गए SAS rule से। Triangle AMC congruent to triangle BMD, ठीक है, बाय SAS। अब आगे देखिए, ये हमने ट्राइंगल congruent कर दिए हैं तो इसके कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट्स भी इक्वल हो सकते हैं। पहले हमने ले लिया AC is equal to BD, ठीक है, और दूसरा देखिए ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, इन दोनों को भी इक्वल दिखा दिया। ये आगे वाले जो पार्ट्स हमें सॉल्व करने हैं ना उसके लिए ज़रूरी है। तो ये वाला एंगल 3 लिख लिया, ये वाला एंगल 4 लिख लिया। Angle 3 is equal to angle 4, AC और BD को इक्वल दिखा दिया और एंगल 3 और एंगल 4 को इक्वल ले लिया। क्या रीज़न लिखेंगे आप इन दोनों के लिए, बाय cpct, क्योंकि ये उन triangles के कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट्स हैं जिनको हमने congruent कर दिया है, ठीक है। हमने ये और ये वाला ट्रायंगल congruent कर दिया था, तो एंगल 3 और एंगल 4 cpct से इक्वल हो गए और DB और साइड AC ये दोनों भी इक्वल हो गए cpct से, ठीक है। अब आगे आ जाइए, अब करते हैं सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट में हमें दिखाना है angle DBC is equal to 90। अब देखिए ये दो लाइन्स हैं और ये एक ट्रांसवर्सल है, ये और ये एंगल हमने इक्वल दिखा दिया 3 और 4, ठीक है। तो इसका मतलब ये कौन से एंगल बन रहे हैं, alternate interior angle. Alternate interior angle equal हैं तो ये दो लाइंस क्या होंगी, पैरेलल होंगी, ठीक है। अब लिखेंगे अब angle 4 is equal to angle 3, ठीक है। रीजन प्रूव्ड, ये हमने प्रूव कर दिया है। और ये क्या फॉर्म कर रहे हैं, ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स इक्वल हुए। अगर ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल इक्वल हैं तो इसका मतलब ये वाली लाइन और ये वाली लाइन पैरेलल है, DB parallel है AC के, ठीक है। अब ये दो लाइन पैरेलल हैं और ये BC ऐसे जुड़ा हुआ है, तो ये और ये क्या फॉर्म करेंगे, ऑल्टरनेट कॉरेस्पॉन्डिंग इंटीरियर एंगल, ठीक है। अब आगे लिखिए, AC parallel है BD के, AC और BD parallel है और BC क्या है, एक ट्रांसवर्सल है, BC is a transversal. तो एंगल C और एंगल B का सम कितना होगा, angle C plus angle B is equal to 180 degree. Reason लिखेंगे आप कॉरेस्पॉन्डिंग इंटीरियर एंगल, ठीक है, कोई इंटीरियर एंगल भी बोल सकते हैं, कॉरेस्पॉन्डिंग इंटीरियर एंगल, ठीक है। जब दो लाइन पैरेलल होती हैं तो इन दोनों का सम ये बनती है कॉरेस्पॉन्डिंग इंटीरियर एंगल, इनका सम होता है 180। अब देखिए एंगल C हमें कितना गिवन है, 90, ऑलरेडी गिवन है ना, एंगल C 90, तो एंगल C के प्लेस पर लिख दिया मैंने 90, तो एंगल B कितना आ जाएगा 180, 90 तो जाके माइनस होगा तो 90 आ जाएगा, ठीक है। एंगल B 90 आ गया, यही हमें दिखाना था। Angle B means angle DBC, angle B means angle DBC 90 degree. Second चीज प्रूव कर दी हमने। अब करते हैं थर्ड पार्ट। अब लेना है triangle DBC and triangle ACB। In triangle DCB, DBC and triangle ACB, B पहले लिख लिए, DBC, DBC और ACB, इन दोनों triangles में देखिए कौन कौन सी चीज़ें इक्वल हैं। DB equal to AC, DB is equal to AC, ये हमने शो कर दिया था पहले, DB is equal to AC, ठीक है। इसके लिए आप लिख दीजिए प्रूव्ड, cpct से हमने प्रूव कर दिया था। आगे एंगल B और एंगल C equal है, ठीक है, ये भी प्रूव करा है। एंगल B 90 degree है और एंगल C हमें 90 डिग्री गिवन था, तो angle B is equal to angle C each 90, ठीक है। और तीसरी चीज, इस वाले ट्रायंगल में BC किसके इक्वल है, इस वाले ट्रायंगल के CB के इक्वल। क्यों, दोनों में सेम साइड है, तो BC is equal to CB, reason common. ठीक है, अब BC BC नहीं लिखेंगे, ऐसे बढ़ेंगे तो इस वाले ट्रायंगल की साइड होगी BC, और ऐसे देखेंगे तो इस वाले ट्रायंगल की साइड लेंगे हम CB, तो BC is equal to CB, reason common. ठीक है, अब देखिए साइड फिर एंगल फिर साइड, तो ये दोनों ट्रायंगल congruent हो गए। Triangle DBC congruent to triangle ACB by SAS rule. ठीक है, SAS rule से ये congruent हो गए। ठीक है, अब आ जाइए फोर्थ पार्ट पे। अब देखिए ये दोनों ट्रायंगल congruent है, तो हम लिख सकते हैं इसके बाद DC is equal to AB, DC is equal to AB, reason CPCT। ठीक है, अभी जो ट्रायंगल हमने congruent किया उसी के कॉरेस्पॉन्डिंग पार्ट है, तो बाय cpct, cpct से इक्वल हो गए। अब देखिए DC equal to AB है, तो हाफ ऑफ DC equal होगा हाफ ऑफ AB के। जो दो चीज़ें इक्वल हैं उनके हाफ भी क्या होंगे, इक्वल होंगे। DC का हाफ क्या हो ले सकते हैं हम, DC का हाफ है CM लिख सकते हैं ना, DC के हाफ को हम लिख सकते हैं CM, तो CM is equal to half of AB। ठीक है, तो ये हो गया प्रूफ्ड।